तुम्हारे गायकी से हमको क्यों जलन होगा बे? ते गाओ मत गाओ, सुपरस्टार बनो से हमारा क्या फर्क पड़ेगा बा? मैं कटाक्ष करूं नहीं यार, जो जिसके किस्मत में है उसको कोई ले नहीं सकता और ना ही उसको कोई छीन सकता है।
Pawan singh जो कि पावर स्टार कहे जाते हैं, वे एक स्टेज शो में पहुंचे थे और 1 फरवरी को उन्होंने khesari lal को तगड़ा जवाब दिया है और साफ-साफ कहा है कि वो bhojpuri इंडस्ट्री के इकलौते पावर स्टार है और उनकी खींची लकीर पर ही बाकी स्टार रेंगते हैं। एक तरीके से khesari lal yadav ने जो उनकी मर्दानगी पर जो सवाल किया था उस पर उन्होंने जवाब दिया है और उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि वे हवा हैं, हवा को कोई कैद कोई कर पाया है क्या। साथ ही साथ उन्होंने khesari lal yadav को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर तुम अच्छे अगर स्टार हो तो अपना काम करो, हम किसी के काम में दखल नहीं करते और तुम भी हमारे काम में दखल ना दो। यानी कि हालांकि पावर स्टार जो pawan singh कहे जाते हैं, उन्होंने khesari lal का नाम नहीं लिया, उन्होंने बड़ी चालाकी से, लेकिन जो जिनको वो टारगेट कर रहे हैं वो जनता सब समझदार है, सब समझ रही है कि आखिर pawan singh किसको कह रहे हैं। साफ साफ उन्होंने कहा कि अगर तुमको अगर अच्छा करना है तो तुम अपनी लकीर बनाओ, क्योंकि अभी जितने के bhojpuri के स्टार हैं उन्होंने वो pawan singh के खींची हुई लकीर पे रेंग रहे हैं। एक तरीके से पावर स्टार जो pawan singh जो कहे जाते हैं वे अपने मुंह मियाँ मिट्ठू बने बने फिर रहे हैं। कि ये यही कहा जा सकता है कि ये उनका अहंकार है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति जो महान होता है वो खुद से महान नहीं कहता। जो व्यक्ति सुपरस्टार होता है वो खुद से नहीं कहता कि मैं सुपरस्टार हो चुका हूं। हालांकि इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि pawan singh के ऊपर माँ सरस्वती की साक्षात कृपा है और pawan singh ऐसा bhojpuri में गायक अभी तत्काल तो खैर नहीं है, लेकिन वहीं अगर हमसे अगर पूछा जाए कि pawan singh कैसे इंसान है तो मैं यही कहूँगा कि pawan singh एक अच्छे इंसान नहीं है। और उसका कारण भी आप जान लीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग बिना जाने भी कमेंट कर देंगे, तो पहले आप कारण जान लीजिए कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं। माँ सरस्वती की जिस पर कृपा होगी वो व्यक्ति शराब पीकर अल्लर बल्लर नहीं बोलेगा। और जो व्यक्ति बड़ा जो व्यक्ति होता है, आप मोदी जी को ही देख लीजिए, मोदी जी के खिलाफ अगर कोई व्यक्ति अगर टिप्पणी करता है तो मोदी जी उसकी बात को जवाब नहीं देते, उसको इग्नोर करते हैं। अगर आप सच में अगर पावर स्टार हैं, अगर आपके अंदर सच में पावर हाउस है, तो आपको भी जवाब नहीं देना चाहिए किसी को। और आप अगर सबसे अगर मुंह लगाए हुए चलिएगा रास्ते चलते व्यक्ति से भी, तो आपकी क्या वैल्यू रह जाएगी। वहीं अगर एक्टिंग की बात की जाए तो khesari lal yadav का कोई जोड़ा नहीं है, लेकिन दोनों स्टार मौगिनिया झगड़ा करके और bhojpuri को बुरी तरीके से तहस नहस कर रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं। हालांकि इन पर यह भी आरोप लग रहा है कि ये लो, लोग विवाद में इसलिए बना रहना चाहते हैं ताकि लाइमलाइट में बने रहें और इनका व्यूज जो है गाना का बढ़ता रहे। इन लोगों को न राजपूत से मतलब है न यादव से मतलब है, इन लोगों को सिर्फ और सिर्फ व्यूज से मतलब है। Pawan singh एक तरफ अपने आप को कहते हैं कि हम पावर स्टार हैं, तब भैया आप पावर स्टार हैं तब पावर हाउस कहाँ पर है ये भी आपको बताना चाहिए ना। और आप अगर किसी को अगर उंगली कीजिएगा तो वो भी आपको उंगली करेगा। और हमारा ये कहना है कि जैसे कि khesari lal yadav आपको पापा जिस समय बोले थे कि ये मेरे पिता जैसे हैं, तो उस समय आपको बुरा नहीं लगा था और अंकल कह दिया तो आपको बुरा क्यों लगा?
सवाल है मेरे पवन भैया का, तो ये Pawan singh बाद में है, सबसे पहले मेरे पिता समान है ये, और ये मेरे बड़े भाई हैं।
कि ये मेरे पिता जैसे हैं, तो उस समय आपको बुरा नहीं लगा था और अंकल कह दिया तो आपको बुरा क्यों लगा? अगर आपको अगर अंकल कह दिया तो एक पिता समान आपको इज्जत दे रहा है, तो आपको उस पर उसको बच्चा कह के नीचा दिखाने की कोई जरूरत नहीं थी। ठीक है, उन्होंने नीचा दिखाया, लेकिन उसके बाद khesari lal yadav ने भी गलती की कि उन्होंने साफ-साफ उनकी मर्दानगी पर चैलेंज कर दिया और पर्सनल तरीके से हमला कर दिया। अब बताइए कि khesari lal yadav जी ने कहा कि बच्चा पैदा करने वाला ही मर्द होता है, तो एक चीज़ बताइए कि सबसे ज़्यादा बच्चा अगर कोई पैदा करता है तो सुगर बच्चा पैदा करता है, सबसे ज़्यादा अगर बच्चा पैदा करता है, यही मतलब मर्द के नापने का ये पैमाना हो सकता है क्या कि जो बच्चा पैदा करे वही मर्द है? तो सुगर सबसे बड़ा मर्द हुआ। तो khesari lal yadav भी जो है बिना बुद्धि का और बिना अक्ल का ऐसा ऐसा बात बोलते हैं जैसे उनको लोग मूर्ख समझ लेते हैं। दोनों स्टार मूर्खता पर उतर आए हैं, चाहे वो Pawan singh हो या khesari lal yadav, और दोनों bhojpuri को, हमारी जो bhojpuri है, जो हमारी माटी है, उसको बदनाम कर रहे हैं। और दोनों स्टार से निवेदन है कि कृपया bhojpuri को बदनाम ना करें। आगे इस मामले में जैसे ही कोई नया अपडेट आएगा हम आप तक जरूर पहुंचाएंगे। लेकिन आपको एक चीज़ और बताते चले कि डिम्पल सिंह पर भी khesari lal yadav ने कटाक्ष किया था और अश्लील टिप्पणी की थी। आप महिला सशक्तिकरण का, आपकी बेटी पर अगर कुछ हुआ था, अगर किसी ने गंदा गाना गाया था तो सभी लोग आपके समर्थन में आए थे और पंकज का विरोध किए थे। लेकिन आपको यह भी समझना चाहिए कि डिम्पल सिंह भी किसी की बेटी है। आपको डिम्पल सिंह के ऊपर जो आपने अश्लील जो टिप्पणी की है, इसके लिए भी khesari lal yadav जी आपको माफ़ी मांगनी चाहिए। जुड़े रहे हमारे साथ। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोग सब्सक्राइब करें। अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक फॉलो करें। जय हिंद, जय भारत।
वीडियो को शेयर कर हमारे फेसबुक पेज को लाइक करना एवं यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।